अगर हम फ्री में किसी की सेवा कर सकते हैं तो ये हमारा सबसे बड़ा धर्म होगा। मैं आप सभी से निवेदन करूंगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर हार्ट अटैक का जो सिम्टम्स है अगर आपने पहचान लिया तो आप हजारों लाखों करोड़ों लोगों की जान बचा सकते हैं और आप बहुत अच्छा एक ऐसा सेवा धर्म का काम कर रहे हैं जो बहुत लोग नहीं कर पाते हैं या सोचते सोचते रह जाते हैं। तो इस वीडियो को सोचना नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप शेयर करें। हार्ट अटैक का ये जो पांच लक्षण होते हैं वो सभी को पता होना चाहिए, चाहे वो हमारे फैमिली मेम्बर्स हो, चाहे कोई भी हो, रिलेटिव्स हो, फ्रेंड्स हो या हमारे सोशल मीडिया के अदर फ्रेंड्स हो, सभी को ये पांच लक्षण आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिससे कि हम अदर लोगों की हेल्प कर सकें, उनकी जान बचा सकें। Hello everyone, welcome back another video. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कई ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको डिफरेंस नहीं पता होता है हार्ट अटैक और पेन जो एसिडिटी का होता है, दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है। और मैं आपको क्लियर बता दूं, बहुत ही कॉमन डिफरेंस है, आपको ये डिफरेंस आना चाहिए। मैं ये कहता हूँ घर के फैमिली मेम्बर के हर एक व्यक्ति को ये डिफरेंस आना चाहिए, जिससे कि हम अपनों की या अपने आसपास लोगों की या हम कहीं जा रहे हैं वहाँ पर अगर किसी को ये प्रॉब्लम होती है तो आप उस व्यक्ति की जान बचा सकें। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है और बहुत कॉमन ऐसे लक्षण हैं, बहुत कॉमन ऐसे डिफरेंसेस हैं दोनों के अंदर। जो हार्ट का पेन होता है यानी हार्ट अटैक का जो पेन होता है और जो एसिडिटी का जो गैस का दर्द होता है। आप सोच रहे हैं कि पेशेंट को गैस का दर्द है, लेकिन हो सकता है कि वो हार्ट अटैक का दर्द हो। तो दोनों के अंदर डिफरेंस आना आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं इस वीडियो में आप सभी को पांच ऐसे डिफरेंस बताऊंगा, जो पांच ऐसे लक्षण हैं जो हार्ट अटैक के हैं और पांच ऐसे लक्षण हैं जो एसिडिटी के हैं। उन पांच पांच लक्षण को अगर आप लिख सकें तो अपनी डायरी में नोट ज़रूर कर लीजिएगा। और ये एक साइंटिफिक डेलिब्रेशन है, इस वीडियो में बताई गई सभी जानकारियाँ रिसर्च बेस्ड हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी तक ये अवेयरनेस और ये जानकारी आप सभी तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं कि फ्री ऑफ कॉस्ट जानकारी है, हर एक व्यक्ति तक पहुंचना और आपके हर एक फैमिली मेम्बर को ये चीज़, ये वीडियो शेयर करना ये आपका कर्तव्य है और ये फ्री ऑफ कॉस्ट जानकारी देना ये मेरा कर्तव्य है। मैं आप सभी से निवेदन करूंगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने हर एक फैमिली मेम्बर को शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें, अपने सोशल मीडियाज़ पर शेयर करें। और इस वीडियो में हम एम करते हैं हंड्रेड के लाइक्स का, जो कि बहुत बड़ा टारगेट है। और इस वीडियो के माध्यम से मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी दे रहा हूं, आप लाखों लोगों को बचा सकते हैं, हजारों करोड़ों लोगों की संख्या में आप पेशेंट्स को बचा सकते हैं। इसे निवेदन करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। सबसे पहले हम बात करेंगे हार्ट अटैक होता क्या है। केवल और केवल 30 सेकंड के अंदर मैं आपको बताऊंगा हार्ट अटैक होता क्या है। हार्ट अटैक यानी कि जब हमारे हार्ट के अंदर जो खून की नलियां होती हैं वो ब्लॉक हो जाएं, उसे हम हार्ट अटैक कहते हैं। अब इसे और सिंपल भाषा में समझिएगा, जैसे हार्ट हमारा है, हार्ट हमारा पंपिंग कर रहा है, तो उसके लिए भी ब्लड की सप्लाई चाहिए, राइट। जब उसके लिए ब्लड की सप्लाई चाहिए तो उसके अंदर जो बाहर कैपिलरीज हैं, जो बाहर की कैपिलरी है जिसे हम राइट कोरोनरी या लेफ्ट कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं, उसके अंदर जब ब्लॉकेज हो जाता है तो वो ब्लॉकेज धीरे धीरे बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और एक दिन ऐसा आता है कि वो ब्लॉकेज वहाँ पर फूट जाता है। जो मेम्ब्रेन है उसके अंदर जो, आ, उसका जो, आ, फैट बढ़ रहा है वो एकदम से फूट जाता है और वहाँ पर ब्लॉकेज हो जाता है, ब्लॉकेज बन जाता है, जिसकी वजह से हार्ट के लिए ब्लड की सप्लाई नहीं जा पाती है, उसे हम बोल देते हैं हार्ट अटैक, राइट। ये कॉमन कंफ्यूजन आप सभी का क्लियर हुआ। अब हार्ट अटैक का लक्षण क्या होता है? सबसे पहला सिम्टम्स है वोमिटिंग होना और उस पेशेंट को नोजिया होना, या तो उल्टी जैसी इच्छा होगी या उस पेशेंट को उल्टी हो जाएगी, राइट। ये सबसे पहला लक्षण है, लक्षण नंबर वन। दूसरा लक्षण क्या होता है? जबकि अगर एसिडिटी का जो पेन हो रहा है उस पेशेंट को, आ, ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी, उसको, वोमिटिंग या उसको नोजिया नहीं होगा, राइट। ये चीज हमें समझनी होगी। दूसरी चीज, दूसरा लक्षण क्या होता है? स्वेटिंग उस पेशेंट को होगा। अगर हार्ट अटैक का पेन होगा तो पेशेंट को स्वेटिंग होगा, जबकि एसिडिटी वाले पेशेंट को स्वेटिंग नहीं होगा, यानी उसको पसीना आएगा ही नहीं, राइट। ये मेजर डिफरेंस होता है। तीसरा जो लक्षण होता है shortness of breath. Shortness of breath मतलब कि सांस उसकी फूलना स्टार्ट हो जाएगी, जल्दी जल्दी सांस खींचेगा पेशेंट, जबकि वहां पर ऐसा कुछ नहीं होगा। उस पेशेंट को जो जिसको एसिडिटी का पेन है, जिसको एसिडिटी का दर्द है, उस पेशेंट को ऐसा कुछ भी नहीं होगा और उस पेशेंट को बिल्कुल ना तो पसीना आएगा, ना उस पेशेंट को वोमिटिंग होगी, ना नोजिया होगा और ना ही उस पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होगा। ये तीन लक्षण होते हैं हार्ट अटैक के जो उस पेशेंट को नहीं होंगे, राइट। चौथा लक्षण होता है कि उस पेशेंट का, अगर जिसको पेशेंट को हार्ट अटैक हो रहा है, उस पेशेंट को हार्ट अटैक आ रहा है, उस पेशेंट का जो पेन होगा, जो दर्द होगा, वो लेफ्ट साइड में होगा और ये दर्द उस पेशेंट को आगे तक मूव करेगा, यहां तक आपके जौ तक आ सकता है, ठीक है, आपके कंधे तक आ सकता है, आपके कंधे के आगे भी ये हमारी इस वाले एरिया में जा सकता है। स्पेशली मैं आपको बता रहा हूं इस वाले एरिया में जो हमारी छोटी उंगली होती है, लिटिल फिंगर होती है, इस वाले एरिया में अगर पेन हो रहा है तो हो सकता है उस पेशेंट को हार्ट अटैक का पेन हो, राइट। ये चीज हमें समझनी होगी। नंबर चार वाला, जबकि एसिडिटी वाले केस में ऐसा नहीं होगा। एसिडिटी वाले केस में क्या होगा कि उस पेशेंट को पेन होगा, दर्द होगा, लेकिन वो थोड़ी देर बाद ठीक हो जाएगा, या तो उसको फ्लैटस पास हो जाएगा तो उसको रिलीफ मिल जाएगा, या फिर उस पेशेंट को एंटासिड्स से रिलीफ हो जाएगा, जैसे पेंटाप्रोजोल है या फिर रेबिप्राजोल है, ठीक है, या इसोमप्रोजोल है, काफ़ी सारी दवाइयाँ आती हैं। अगर वो पेशेंट उसको ले लेता है, एंटासिड्स पेशेंट ले लेता है तो पेशेंट को रिलीफ मिल जाएगा, जबकि हार्ट अटैक के पेशेंट्स को एंटासिड्स से रिलीफ नहीं होगा। ये भी मेजर डिफरेंस होता है, राइट। ये चीज हमें देखनी होगी। नंबर पांच पर अगर हम बात करें तो पेशेंट को बहुत ज्यादा चेस्ट टाइटनेस होगा। उसको पेशेंट को लगेगा कि चेस्ट किसी ने बांध दिया है, किसी ने पे-, अ, उस पेशेंट के चेस्ट को जकड़ लिया है, ऐसा फीलिंग उस पेशेंट को होगी अगर किसी पेशेंट को हार्ट अटैक हो रहा है तो, राइट। और जबकि एसिडिटी वाले केस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, उस पेशेंट को ऐसी फीलिंग ही नहीं होगी कि उसका हार्ट, अ, चेस्ट जो है या उसका जो हार्ट है किसी ने जकड़ लिया, ऐसा कुछ नहीं होगा। उस पेशेंट को यहाँ पर गैस का दर्द होगा, अ, लेफ्ट साइड में होगा और वो थोड़ा बहुत, अ, होके बंद हो जाएगा, जबकि उसको पसीना नहीं आएगा, उसको, अ, चेस्ट टाइटनेस नहीं होगा, उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ नहीं होगा। ये सिम्टम्स आपको ध्यान रखना होगा, ये हार्ट अटैक के लक्षण होते हैं। इसके अलावा भी एक और लक्षण होता है, अगर आपने कभी नोटिस किया हो, अगर पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होगा, अगर पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होगा तो पेशेंट को ऑक्सीजन की कमी होगी। जब पेशेंट को ऑक्सीजन की कमी होगी तो पेशेंट के हाथ जो होते हैं पेल होने लगते हैं, ठंडे पड़ने लगेंगे पेशेंट के हाथ, ठीक है, ठंडे पड़ने लगेंगे, हल्के से पेल होने लगेंगे या नीले होने लगेंगे। ये लक्षण हो, नीले बहुत कम पड़ते हैं लेकिन कई पेशेंट्स में ऐसे लक्षण भी देखने को मिलते हैं। ये बहुत लंबी प्रोसेस होती है, लेकिन शॉर्ट में अगर आपको पता लगाना हो कि हार्ट अटैक है पेशेंट को या गैस का प्रॉब्लम है तो ध्यान रखना होगा, पेशेंट ऐसे इस तरीके से हाथ को रख लेगा और उस पेशेंट को लगेगा बहुत तेज दर्द हो रहा है, पेशेंट झुकता हुआ चला जाएगा, पेशेंट गिर भी सकता है, पेशेंट को पसीना पसीना होगा, बिल्कुल पसीना पसीना पेशेंट हो जाएगा, पेशेंट को बहुत तेज पसीना आ जाएगा, राइट। इसके अलावा पेशेंट का जो दर्द है वो यहाँ तक आएगा और पेशेंट का दर्द यहाँ तक रेफर हो सकता है, कंधे में हो सकता है, गले में यहाँ पर हो सकता है। ये हार्ट अटैक का पेशेंट होता है। सांस उसकी जल्दी जल्दी फूलने लगेगी, जबकि, अ, एसिडिटी वाले केस में ऐसा कुछ भी नहीं होगा, राइट। ये बिल्कुल अपोजिट सिम्टम्स होते हैं एसिडिटी का और हार्ट अटैक का। तो पांच ऐसे लक्षण हैं जो मैंने आप सभी को बताए हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। हमारा कर्तव्य है, अगर हम फ्री में किसी की सेवा कर सकते हैं तो ये हमारा सबसे बड़ा धर्म होगा। मैं आप सभी से निवेदन करूंगा इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। अगर हार्ट अटैक का जो सिम्टम्स है अगर आपने पहचान लिया तो आप हजारों लाखों करोड़ों लोगों की जान बचा सकते हैं और आप बहुत अच्छा एक ऐसा सेवा धर्म का काम कर रहे हैं जो बहुत लोग नहीं कर पाते हैं या सोचते सोचते रह जाते हैं। तो इस वीडियो को सोचना नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ में, अपने रिलेटिव्स के साथ में, अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने सोशल मीडियाज़ पर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हार्ट अटैक का ये जो पांच लक्षण होते हैं वो सभी को पता होना चाहिए, चाहे वो हमारे फैमिली मेम्बर्स हो, चाहे कोई भी हो, रिलेटिव्स हो, फ्रेंड्स हो या हमारे सोशल मीडिया के अदर फ्रेंड्स हो, सभी को ये पांच लक्षण आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे कि हम अदर लोगों की हेल्प कर सकें, उनकी जान बचा सकें। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, bye bye. आप हमें फॉलो कर सकते हैं Instagram पर, आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर। अगर आपने हमारा नए चैनल पर विजिट नहीं किए हैं तो व्लॉग पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। काफ़ी हेल्थ से रिलेटेड हम वीडियोस वहां पर भी अपलोड करते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद, हैप्पी रिपब्लिक डे।